बाबा सिद्दकी के मर्डर के 6 दिन बाद आक्टर सलमान खान को जान से मारने की धमकी मिली है ये धमकी मुंबाइ ट्राफिक कंट्रोल रूम को वाटसाप मेसेज के ज़र ये भीजी गई धमकाने वाले ने खुद को लॉरिंस ग्यांग का मेंबर बताया है मुंबाइ पुलिस के मुताबिक धमकी भरे मेसेज में लिखा था कि इससे हलके में मत लीजे सलमान खान को जिंदा रहना है और उसे लॉरिंस से दुश्मनी खत्म करनी है तो उसे पाच करोड रुपए देने हूँगे अगर पैसे नहीं दिये गए तो सलमान खान का हाल बाबस सिद्धकी से भी बुरा होगा मुंबाइ पुलिस मेसेज भेशने वाले को ट्राक करने में जुटी हुई है सलमान के कवीबी और न्सीपी नेता बाबस सिद्धकी की 12 अक्टूबर को हत्या कर दी गई थी इसके बाद सलमान की सुदक्षा भी बढ़ाई गई थी